अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज बनाते हैं थोड़ी सी हटके recipe, मटन की recipe है crispy mutton pakora. बहुत ही मज़ेदार बनती है, डिलीशियस बनेगी घर पर। अच्छा, मैंने chicken pakora भी बनाई है क्रिस्पी वाली, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe quickly without time waste किए। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है आधा किलो मटन बोनलेस, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के नितारने के लिए छन्नी के ऊपर मैंने रख दिया था दस पंद्रह मिनट पहले। अच्छा, मैंने है ना मीडियम साइज़ की पीसेस की, आप चाहें तो बड़े पीसेस कर सकते हैं। आपको भी पता है कि मटन पकने के बाद थोड़ा श्रिंक हो जाता है, साइज़ में थोड़ा छोटा हो जाता है, बट अगर आपको थोड़े इसी साइज़ के रखने हैं तो आप थोड़े बड़े पीसेस बनाइएगा। चलिए अब इसे कुकर में डाल दीजिए। कुकर में आप थ्री फोर्थ कप जितना पानी डाल दीजिए, चुटकी भर नमक भी डाल दीजिए और थोड़ा सा मैं हल्दी पाउडर डाल देती हूँ, आप चाहें तो वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच डाल सकते हैं। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दीजिए और सबसे पहले तो एक बार मिक्स कर लीजिए और कुकर का ढक्कन लगा दीजिए और इसे फास्ट आंच पर एक से दो सीटी खिला लीजिए। जब एक से दो सीटी हो जाए तो पंद्रह मिनट के लिए स्लो आंच पर रहने दीजिए। पंद्रह मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिएगा बंद और एकदम कम्प्लीटली प्रेशर निकल जाने दीजिए। जब कम्प्लीटली प्रेशर निकल जाए, आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट पानी सूख चुका है। अब चेक कर लीजिए, तकरीबन 90 टू 95 परसेंट हमारा गोश्त गल जाना चाहिए। देखिए परफेक्टली 90 टू 95 परसेंट, इनफैक्ट 95 परसेंट गल चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्का सा पानी है, मैं रहने देती हूँ तकरीबन दो तीन टेबल स्पून जितना। और अगर आपके मटन में ज़्यादा पानी रह गया कोई बात नहीं, फास्ट आंच करके सुखा लीजिएगा, लेकिन दो तीन टेबल स्पून जितना रखिएगा हाँ पानी। एक बड़े से बर्तन में इन सारी चीज़ मटन को निकाल लीजिए, मटन के पीसेस को। एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर डाल दीजिए, एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए, आप चाहें तो डेढ़ भी डाल सकते हैं। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा छोटा चाय का चम्मच मैं काली मिर्चों का पाउडर डाल रही हूँ, लेकिन आप थ्री फोर्थ या एक छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं। एक छोटा चाय का चम्मच भुना और पिसा हुआ जीरा पाउडर, थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डाल दीजिए, आप चाहें तो एक छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं गरम मसाला पाउडर। अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ आधे से पौना छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला, आप एक छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं, या फिर चाट मसाला नहीं डालना है तो नींबू का रस एक छोटा चाय का चम्मच डाल दीजिएगा। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए, यानी कि हरा धनिया। और यहाँ पर मैंने है ना तीन हरी मिर्चियों को कूट कर रखा है, छोटी थी तो आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं या कम भी डाल सकते हैं, लेकिन मिर्चियाँ डालिएगा ज़रा स्वाद आएगा तो मज़ा आएगा आपको खाने में। मैंने तीन डाला है कूट कर, आप चाहें तो पीस कर डाल सकते हैं। अब इसके अंदर डाल दीजिए रेड फ़ूड कलर। अब ये सारी चीज़ों को पहले तो मिक्स कर लीजिए। मैं चम्मच की मदद से मिक्स कर रही हूँ, आप चाहें तो हाथों की मदद से भी मिक्स कर सकते हैं। जब आप ये मिक्स कर लें तो यहाँ पर डाल दीजिए चार table spoon corn starch, cornflour. अच्छा, यहाँ पर मैं चावल के आटे का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ क्योंकि काफ़ी लोगों के पास चावल के आटा होता ही नहीं है। तो यहाँ पर मैं सारा पूरी तरीके से इसका कॉर्नस्टार्च ही डाल रही हूँ। तो आप चार टेबल स्पून कॉर्नस्टार्च डाल दें। सबसे पहले तो मिक्स कर लें बहुत अच्छे से इसे। माफ़ी चाहती हूँ, नमक वाला शॉट आ नहीं पाया तो इसमें थोड़ा सा चुटकी भर नमक डाल दीजिएगा क्योंकि हमने पहले भी बॉईल करने में नमक डाला है, ध्यान से डालिएगा। हाँ, अब यहाँ पर मैं ना वन टेबल स्पून, सिर्फ वन टेबल स्पून पानी डाल रही हूँ और बहुत अच्छे से हाथों की मदद से मिक्स कर लेती हूँ। सो that क्या है ना, इससे और ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे जब हम सिर्फ एक टेबल स्पून पानी डालकर इसे मिक्स करेंगे तो। जो जो हमारा मसाला और ये सारी चीज़ें ना बस चिटकनी चाहिए, इस कदर ही होना चाहिए। अगर आप ऐसा रखते हो ना तो ये ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। कोई बात नहीं, अगर आप एक से दो टेबल स्पून और डालना चाहे पानी तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उस सूरत में हल्के क्रिस्पी कम बनेंगे, कोई बात नहीं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। मैं थोड़ा सा कोथमीर यानी कि हरा धनिया और डाल रही हूँ, मिक्स कर लेती हूँ। आप चाहें तो मैरिनेट करने से साइड पर रख सकते हैं या फिर इसी समय चालू कर दीजिए आप फ्राई करना। तेल गरम हो गया तो मैंने मीडियम आंच कर दिया और मीडियम आंच पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर कुछ पीसेस मटन के वेल कोट करे हुए ड्रॉप कर दें ये तेल के अंदर और इन्हें फ्राई कीजिए मीडियम आंच पर। तकरीबन तीन चार मिनट उलट पलट करते हुए इन्हें फ्राई करें। जब तीन चार मिनट हो जाए और क्रिस्पी हो जाए, लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए चारों ओर से, तो इन्हें निकाल कर नितार कर एक छन्नी के ऊपर रख दें, टिश्यू पेपर के ऊपर मत रखिएगा, नहीं तो क्रिस्पी नहीं रहेंगे। अभी देखिए कितने बढ़िया से क्रिस्पी और करारे बने हैं, मैं आपको बता नहीं, बहुत ही मज़ेदार बने हैं। अच्छा, इसमें स्पाइस आप आपके हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा। चलिए अभी इसमें मैं दूसरा बैच भी डाल देती हूँ। स्पाइस के लिए है ना मैंने हल्का कम रखा है, आप चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्च डेढ़ से दो छोटे चाय का चम्मच डाल सकते हैं, आप चाहें तो काली मिर्च एक छोटा चाय का चम्मच कर सकते हैं और एक छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर भी डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा कम कम डाला ये तीनों चीज़, और हरी मिर्चियाँ भी मैंने कम डाली हैं, आप उसका मिज़ान भी बढ़ा सकते हैं, चार पाँच हरी मिर्चियाँ कूट कर डाल सकते हैं। चलिए अब ये वाले में मैंने क्या किया, थोड़ा सा और पानी ऐड किया है ये देखने के लिए कि अगर हम फ्राई करते हैं तो ये वाले ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं कि वो वाले। तो उस पर मैंने थोड़ा सा समझिए एक से दो टेबल स्पून और पानी डाला, मिक्स किया और वो जो लास्ट वाला बचा था ना उसमें मैंने इसे ये वाले बैटर से बना रही हूँ। तो मैंने क्या देखा कि वो जो मैंने पहले बनाया था ना, मतलब जो सिर्फ एक टेबल स्पून ही डाला था ना, वो वाले बहुत ज़्यादा क्रंची और क्रिस्पी बने। अगर आपको उतने क्रंची और क्रिस्पी नहीं चाहिए तो आप एक से दो टेबल स्पून और पानी डालकर उसे थोड़ा सा थिक बैटर टाइप बनाकर वैसा डाल दें और वैसा फ्राई करें। दोनों ही सूरतों में हमारे पकौड़े बन जाएंगे और टेस्टी ही बनेंगे। बस क्रिस्पीनेस बस उसमें से आप एडजस्ट अपने हिसाब से करिएगा। अगर आपको ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो कम पानी डालें मेरी तरह, और अगर आपको कम क्रिस्पी चाहिए तो थोड़ा सा एक टेबल स्पून दो टेबल स्पून जितना पानी ज़्यादा डाल दीजिएगा। मैंने स्पाइस ज़्यादा नहीं डाला है तो चूल्हा बंद कर दिया था। उसके बाद ये तेल में मैंने डायरेक्टली तीन चार हरी मिर्चियाँ डाल दी है। बस कुछ सेकंड्स के लिए ही फ्राई कीजिए और निकाल लीजिए, नहीं तो फूटेंगी तो आपके ऊपर उड़ेगा। तो संभाल कर ये वाला स्टेप बहुत एहतियाती से करिएगा। ये देखिए कितना क्रिस्पी हुआ है, आप सुन सकते हैं बहुत ही, और टेस्ट में भी माशाल्लाह। मैं आपको एक खोल कर दिखा देती हूँ। इनफैक्ट ये देखिए मज़ेदार से बने हैं और टेस्ट में तो क्या बढ़िया है माशाल्लाह। मैंने अभी खाए, <laughs> बात आपसे करते करते खा भी रही हूँ। चटनी की भी मुझे कोई ज़रूरत नहीं लग रही, लेकिन आप चाहें तो चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। चटनी की recipe लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो ये बन गया हमारा मज़ेदार सा crispy mutton pakoda. अच्छा, आप जब प्लेट में निकालें तो थोड़ा सा चाट मसाला ऊपर छिड़क दें और मिक्स कर लें। उसके बाद ये हरी मिर्चियाँ इसके ऊपर डालें और कोथमीर यानी कि हरा धनिया डालें चारों ओर, मज़ेदार से चटनी के साथ सर्व कीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए मेरे ये वीडियो को, और उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक्स फॉरवर्ड ज़रूर कीजिएगा। तो फिर से हाजिर होंगे एक नई शानदार दमदार recipe के साथ या फिर ब्लॉग के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।